नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी सीजीएल मामले में सरकार जेएसएससी को नोटिस। Jharkhand हाई कोर्ट में मंगलवार को जेएसएससी संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा मामले में सुनवाई हुई। सीबीआई या न्यायिक जांच की मांग वाली जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए खंडपीठ ने याचिका स्वीकार कर ली है। साथ ही प्रतिवादी राज्य सरकार और जेएसएससी को नोटिस जारी कर आरोपों पर जवाब मांगा है। मामले की अगली सुनवाई तीन दिसंबर को होगी। सुनवाई के दौरान वादी की ओर से वरीय अधिवक्ता अजीत कुमार ने chief justice M S Ramchandra Rao और जस्टिस दीपक रोशन की खंडपीठ को बताया है कि Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 28 जनवरी 2024 को हुई थी। इस परीक्षा में बड़ी संख्या में अभ्यर्थी शामिल हुए थे। तब छात्रों ने प्रश्न पत्र लीक को लेकर जमकर विरोध प्रदर्शन किया था। इसके बाद एसआईटी का गठन किया गया। उसी प्रकार 21 और 22 सितंबर 2024 की परीक्षा को लेकर भी छात्रों ने पेपर लीक का आरोप लगाया। राजेश प्रसाद ने इस संबंध में संबंधित थाने में प्राथमिकी दर्ज करने के लिए ऑनलाइन कंप्लेंट दर्ज की, उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं करना संदेह उत्पन्न कर रहा है। कोडरमा में पुलिस का छापा, एक करोड़ नकद बरामद। कोडरमा थाना क्षेत्र के वृंदा गांव में पुलिस ने होटल समेत विभिन्न कारोबार से जुड़े सुखदेव रजक के घर में छापेमारी कर एक करोड़ से ज्यादा नकद और अफीम बरामद किया है। छापेमारी के दौरान पुलिस ने सुखदेव रजक के भाई रोहित कुमार को हिरासत में लेते हुए दो एसयूवी गाड़ी के साथ दो मोबाइल जब्त किए हैं। छापेमारी सोमवार की रात दो बजे से मंगलवार को एक बजे तक चली है। एसपी अनुदीप सिंह ने मंगलवार को बताया है कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि वृंदा गांव के एक घर में अवैध रूप से अफीम और अफीम के व्यापार के लिए पैसे रखे हुए हैं। इसके बाद एसडीपीओ अनिल कुमार सिंह और पुलिस उपाधीक्षक मुख्यालय रतिनाभ सिंह के नेतृत्व में टीम को छापेमारी के लिए भेजा गया। छापेमारी में एक करोड़ सात लाख दस हजार तीन सौ बीस रुपये नकद और अंठावन ग्राम अफीम बरामदगी हुई है। पुलिस ने नोट गिनने के लिए मशीन भी मंगवाई है। दाना तूफान को लेकर 135 ट्रेनें आज और कल रद्द। चक्रवाती तूफान दाना को लेकर रेलवे ने उड़ीसा, चेन्नई, विशाखापट्टनम और अन्य मार्ग की 135 ट्रेनों का परिचालन 23 व 24 अक्टूबर को रद्द कर दिया है। इसमें से सात ट्रेनें रांची रेल मंडल से गुजरने वाली हैं, सात ट्रेनें शामिल हैं। इसमें नई दिल्ली भुवनेश्वर राजधानी वाया मोरी तेईस को और हटिया पुरी तपस्वी एक्सप्रेस, भुवनेश्वर धनबाद गरीब रथ, धनबाद भुवनेश्वर गरीब रथ चौबीस अक्टूबर को रद्द रहेगी। वहीं भुवनेश्वर नई दिल्ली राजधानी वाया मोरी और आनंद विहार टर्मिनल एक्सप्रेस वाया मोरी 25 अक्टूबर को रद्द रहेगी। इसके अलावा दिल्ली भुवनेश्वर तेजस, ऋषिकेश पुरी उत्कल एक्सप्रेस और दिल्ली पुरी पुरुषोत्तम एक्सप्रेस को भी रद्द कर दिया गया है। बताया जाता है कि दिल्ली से 23 अक्टूबर को राजधानी एक्सप्रेस और पुरुषोत्तम एक्सप्रेस, जबकि ऋषिकेश से उत्कल एक्सप्रेस नहीं खुलेगी। वहीं 24 अक्टूबर को पुरी से दिल्ली पुरुषोत्तम और ऋषिकेश पुरी उत्कल एक्सप्रेस को रद्द करने का आदेश है।
इंडिया की सरकार फिर आई तो हर गरीब को एक एक लाख रुपए। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि इंडिया गठबंधन की सरकार फिर से आई तो अगले पाँच साल में हर गरीब को एक एक लाख रुपए दिए जाएंगे। केंद्र सरकार से बकाया के एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए मिलने पर हर महिला के खाते में अढ़ाई हजार रुपये भेजे जाएंगे। इससे राज्य में न तो गरीबी रहेगी और न ही बेरोजगारी। वह मंगलवार को सरायकेला जिले के चांडिल के गांगुडीह फुटबॉल मैदान में ईचागढ़ से झामुमो प्रत्याशी सविता महतो के समर्थन में जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि बकाया पैसे लेने के लिए केंद्र से राजनीतिक और कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, पर चुप नहीं बैठेंगे। हेमंत ने कहा है कि आने वाले पाँच साल में राज्य में ऐसी कानून व्यवस्था बनाएंगे कि लोगों को प्रखंड कार्यालय का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। अधिकारी आपके घरों पर जाकर जाति आवासीय और आय प्रमाण पत्र के साथ पेंशन भी देंगे। जयराम महतो की पार्टी की चौथी लिस्ट जारी। जयराम महतो की पार्टी Jharkhand लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा ने मंगलवार को चौथी लिस्ट जारी कर दी है। इन सूची में 25 उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की गई है। बता दें, जुगसलाई से विनोद स्वांसी और नाला से रघुवीर यादव, जामताड़ा से तरुण गुप्ता, जमशेदपुर पश्चिमी से प्यारे लाल साहू, रामगढ़ से पनेश्वर महतो, मनोहरपुर से दिलबार खारका, जगन्नाथपुर से लक्ष्मीनाथ गगराई, विश्रामपुर से विवेक तिवारी और मधुपुर से सदाम अंसारी, बोरिया से उमेश बेदिया, गढ़वा से सोनू कुमार यादव और चतरा से उमेश भारती के नाम शामिल हैं। चुनाव में कम से कम ले स्कूल बसें रवि कुमार। Jharkhand के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि मतदान के दिन सार्वजनिक यातायात को कम से कम प्रभावित करते हुए वाहनों का प्रबंध करें। प्रयास करें कि मतदान दिवस के दिन आम लोगों को आने जाने में किसी प्रकार की कठिनाई नहीं हो, आम जनजीवन प्रभावित नहीं हो। भारत निर्वाचन आयोग द्वारा निर्वाचन के कार्यों में इस्तेमाल के लिए स्कूली बसों को भी अधिग्रहित करने का प्रावधान है, लेकिन बच्चों की कक्षाएं कम से कम प्रभावित हो, इसके लिए सिर्फ पोलिंग पार्टी के लिए ही स्कूली गाड़ियों को ले। वे धुरवा के निर्वाचन सदन से सभी जिला के उप निर्वाचन पदाधिकारियों एवं वाहन प्रबंध कोषांग के पदाधिकारियों के साथ ऑनलाइन समीक्षा बैठक कर रहे थे। विधानसभा चुनाव ड्यूटी में तैनात होंगे 14,705 गृह रक्षक। Jharkhand विधानसभा चुनाव के दौरान राज्य के सभी 24 जिलों में 14,705 गृह रक्षकों को तैनात किया जाएगा। आईजी अभियान सह राज्य पुलिस नोडल अधिकारी होमकर अमोल बिनुकांत ने गृह रक्षा वाहिनी सह अग्निशमन के डीजी को इस बाबत पत्राचार किया है। इन गृह रक्षकों की प्रतिनियुक्ति 9 नवंबर से 24 नवंबर तक कुल 16 दिनों के लिए चुनाव ड्यूटी लगेगी। आईजी अभियान ने अपने पत्र में लिखा है कि राज्य में 13 व 20 नवंबर को मतदान है। मतदान प्रक्रिया को स्वच्छ, निष्पक्ष, भयमुक्त व शांतिपूर्ण वातावरण में संपन्न कराने के लिए काफ़ी संख्या में बल की प्रतिनियुक्ति की आवश्यकता होगी। राज्य के सभी जिलों में उपलब्ध इक्कीस हज़ार सात गृह रक्षक तैनात हैं। इनमें सोलह हज़ार छः सौ छियानवे गृह रक्षक ग्रामीण व तैंतालीस सौ ग्यारह गृह रक्षक शहरी के क्षेत्र में तैनात हैं।
रांची में सात सीटों पर पहली बार पर्दानशी बूथ बनेंगे। वोट देने के लिए बुर्का घूंघट में आने वाली महिला मतदाताओं के लिए पहली बार पर्दानशी मतदान केंद्र बनाए जा रहे हैं। रांची जिले की सात विधानसभा सीटों पर होने वाले मतदान के लिए इस बार कुल सत्ताईस सौ सतहत्तर मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इनमें दो सौ छत्तीस बूथ पर्दानशी हैं। कुल दो सौ छत्तीस पर्दानशी मतदान केंद्र में तमाड़ में चार, सिल्ली में दो, खिजरी में बत्तीस, रांची में दस, हटिया में आठ, कांके में बाईस तथा मांडर विधानसभा में अठहत्तर केंद्र हैं। बता दें, आमतौर पर मुस्लिम बहुल इलाकों में मतदान केंद्रों पर जब बुर्काधारी महिलाएं वोट करने आती हैं तो प्रत्याशियों के बूथ एजेंट आपस में भिड़ जाते हैं। बोगस मतदान का आरोप लगा एजेंट बुर्का हटाने की मांग करते हैं। इसे लेकर विवाद होता है। इस कारण मतदान प्रभावित भी होता है। मतदान की गति धीमी हो जाती है। इस गंभीर समस्या से निपटने के लिए चुनाव आयोग पर्दानशी बूथ लेकर आया है। सरजू राय जमशेदपुर पश्चिमी से लड़ेंगे चुनाव। जदयू ने Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए दोनों सीटों पर उम्मीदवार तय कर दिए हैं। हाल ही में पार्टी में सम्मिलित होने वाले सरजू राय जमशेदपुर पश्चिमी से चुनाव लड़ेंगे। वहीं पूर्व मंत्री राजा पीटर को तमाड़ से टिकट दिया गया। पूर्व में जदयू के प्रदेश अध्यक्ष रह चुके पीटर ने हाल ही में जदयू में वापसी की थी। सोमवार को जदयू के नेता शैलेंद्र महतो, उपेंद्र सिंह, सागर कुमार आदि ने पीटर को सिंबल प्रदान किया है। भाजपा ने एनडीए गठबंधन के तहत जदयू को ये दोनों सीटें प्रदान की है। हालांकि प्रदेश नेतृत्व कुछ और सीटों को लेकर अपने राष्ट्रीय नेताओं से दबाव बनाए हुए थे, इसमें उन्हें सफलता नहीं मिली है। अर्जुन मुंडा के खास चले गए Hemant Soren के पास। पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा नेता अर्जुन मुंडा के बेहद करीबी माने जाने वाले घाटशिला के पूर्व विधायक लक्ष्मण टुडू ने अचानक देर रात सीएम आवास पहुंचकर अपनी बहन पूर्वी सिंहभूम जिला परिषद की चेयरमैन बारी मुर्मू के संग झामो का दामन थाम लिया है। कमल छोड़ लक्ष्मण ने तीर कमान थाम लिया है। ऐसा माना जा रहा है कि अब तीर कमान पकड़कर लक्ष्मण टुडू भाजपा व उसके नेतृत्व को अपनी चुनावी ताकत का एहसास कराएंगे। बता दें, 2014 चुनाव के कुछ माह पहले ही अचानक लक्ष्मण टुडू सरायकेला की राजनीति को छोड़कर घाटशिला की राजनीति में सक्रिय हो गए थे। इसके पहले लक्ष्मण टुडू सरायकेला से भाजपा के टिकट पर चंपाई सोरेन के खिलाफ चुनाव भी लड़ चुके थे। बताया जाता है कि जब सफलता नहीं मिली तो अपने राजनीतिक मार्गदर्शन कहे जाने वाले अर्जुन मुंडा के इशारे पर लक्ष्मण टुडू की राजनीति घाटशिला शिफ्ट हो गई है। देसी कट्टे और गोलियों के साथ तीन लुटेरे गिरफ्तार। लूट और चोरी की घटनाओं को अंजाम देने वाले अंतर जिला गिरोह का पुलिस ने भंडाफोड़ किया है। पुलिस ने गिरोह के तीन सदस्यों को गिरफ्तार भी कर लिया है। तीनों आरोपियों की पहचान बोकारो जिला के बोकारो थर्मल जारंगडीह निवासी दानिश उर्फ अख्तर, माराफारी थाना क्षेत्र के आजाद नगर सिवनडीह निवासी भोला कुमार दास उर्फ छोटू उर्फ भोरू व तेनुघाट गोमिया के नवा बांध साइम निवासी रिजवान अंसारी के रूप में हुई है। पुलिस को इनके पास से तीन देसी कट्टा और तीन गोली बरामद हुआ था।
बता दें, इनके पास से बीते दिनों डिलीवरी मैन से लूटा गया सामान और बाइक भी बरामद हुआ है। Jharkhand बिहार के लिए विशेष ट्रेन की मांग। Jharkhand में विधानसभा चुनाव के बीच भारतीय जनता पार्टी के एक प्रतिनिधिमंडल ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से मुलाकात की है। प्रतिनिधिमंडल ने रेल मंत्री से मांग की है कि छठ महापर्व पर मुंबई से बिहार, Jharkhand व पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए नई ट्रेन शुरू की जाए। मंगलवार को प्रतिनिधिमंडल ने रेल मंत्री से मुलाकात कर उन्हें बताया है कि Jharkhand, बिहार और उत्तर प्रदेश के लोगों को छठ महापर्व के दौरान अपने घर जाने में कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। रेल मंत्री ने उन्हें बताया है कि रेल मंत्रालय की ओर से बड़ी संख्या में छठ महापर्व के लिए ट्रेनों की घोषणा की गई है। उन्होंने आश्वासन दिया है कि दीपावली और छठ महापर्व पर मुंबई से Jharkhand, बिहार और उत्तर प्रदेश जाने वालों को कोई परेशानी न हो, इसका रेलवे ख्याल रखेगा। पलामू में तेईस तक जमा करें हथियार। पलामू जिले में विधानसभा चुनाव को लेकर शस्त्रधारियों को विभिन्न थाने में अपने हथियार जमा करने का जिला प्रशासन के द्वारा निर्देश दिया गया था, लेकिन 21 अक्टूबर तक 520 शस्त्रधारियों ने अपना हथियार नहीं जमा किया है। जानकारी के अनुसार जिले में 1135 लोगों को हथियार का लाइसेंस दिया गया है, जिसमें 19 अक्टूबर तक 615 शस्त्रधारियों ने ही जिले के विभिन्न थानों में हथियार जमा किया है, जिसमें सतासी शस्त्रधारी जिले से बाहर हैं। सभी को अपने हथियार को विभिन्न थाने में जमा करने का आदेश दिया गया था। जो जिले से बाहर हैं वे या तो शस्त्र के दुकान में या फिर जिस जिले में जहां जमा किए हैं उसकी पावती रसीद लाकर संबंधित जिले के थाने में जमा कर देना था। बसंत सोरेन ने कहा, चंपई सोरेन जेएमएम में करेंगे वापसी। Jharkhand में विधानसभा चुनाव को लेकर माहौल गरमाया हुआ है। भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों की लिस्ट जारी होने के बाद बीजेपी नेता तेजी से पार्टी का दामन छोड़ रहे हैं। वहीं अब Jharkhand के पूर्व सीएम और वर्तमान में बीजेपी नेता चंपई सोरेन को लेकर जेएमएम नेता और हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन का बड़ा बयान सामने आया है। विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद Jharkhand का सियासी पारा चढ़ा हुआ है। इसी बीच cm Hemant Soren के भाई बसंत सोरेन ने ऐसा बयान दिया है जिसकी चर्चा राजनीतिक गलियारों में हो रही है। चंपई सोरेन से जुड़े सवाल पर उन्होंने कहा है कि वे हमारे अभिभावक थे, अभी भी हैं। यह दुख की बात जरूर है कि वे दूसरी पार्टी में हैं। हमें उम्मीद है कि वे जल्द ही घर वापस लौट आएंगे। जेएमएम ने 35 सीटों पर जारी की लिस्ट। Jharkhand विधानसभा चुनाव के लिए Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी कर दी है। पहली लिस्ट में 35 सीटों पर घोषणा की गई है। इसमें बरहेट सीट से cm Hemant Soren, गांडे सीट से उनकी पत्नी कल्पना सोरेन और दुमका सीट से भाई बसंत सोरेन कैंडिडेट घोषित किए गए हैं। इंडिया गठबंधन के तहत Jharkhand में जेएमएम 40 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। इसके अलावा पार्टी ने राजमहल सीट से एमटी राजा, बोरियो से धनंजय सोरेन, महेशपुर से स्टीफन मरांडी और शिकारीपाड़ा से आलोक सोरेन, नाला से रविंद्रनाथ महतो, मधुपुर से हफीजुल हसन, सारठ से उदय शंकर सिंह, गिरिडीह से सुदिव्य कुमार, डुमरी से बेबी देवी और चंदन कियारी से उमाकांत रजक के नाम शामिल हैं।
चुनाव में हार के बाद Jharkhand में नहीं दिखेगी बीजेपी आजसू। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 में हार के बाद भाजपा और आजसू पार्टी राज्य में कहीं दिखाई नहीं देगी। आजसू पार्टी के लोग चूल्हा प्रमुख की बैठक करते हैं, जबकि हम चूल्हा देंगे और रखवाली भी करेंगे। ये बातें मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कही है। वे मंगलवार को चांडिल के गांगोडीह मैदान में झामुमो प्रत्याशी सविता महतो की जनसभा को संबोधित कर रहे थे। बता दें, सविता महतो ने मंगलवार को ईचागढ़ से नामांकन किया है। cm Hemant Soren ने कहा है कि हमारी सरकार में पदाधिकारी पंचायतों में जाकर काम कर रहे हैं। आने वाले समय में राशन कार्ड, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र आदि कार्य पदाधिकारी घर घर जाकर करेंगे। गांव मजबूत होगा तो प्रखंड और फिर राज्य मजबूत होगा। हमारी सरकार बनी तो हर गरीब को सालाना एक लाख रुपए देंगे। आगामी पाँच साल में हमारे लोगों को इतना मजबूत करेंगे कि Jharkhand में मामा, चाचा, काका किसी को घुसने नहीं देंगे। Jharkhand में प्रधानमंत्री की छह सभाएं होंगी। Jharkhand के विधानसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छह से सात सभाएं होंगी। भाजपा के संगठनिक प्रमंडलों रांची, कोल्हान, संताल, पलामू और उत्तरी छोटा नागपुर में एक एक सभा तय कर ली गई है। वहीं कोल्हान या संताल में से किसी एक प्रमंडल में प्रधानमंत्री मोदी की दो सभाएं हो सकती है। भाजपा के राष्ट्रीय संगठन महामंत्री बी एल संतोष दो दिनी दौरे पर रांची पहुंचे हैं। मंगलवार दोपहर रांची आने के बाद भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, संगठन महामंत्री करमवीर सिंह समेत पार्टी के वरिष्ठ नेताओं के साथ प्रधानमंत्री का कार्यक्रम की योजना पर चर्चा की गई है। इस दौरान सभी प्रमंडलों में सभा कराने का फैसला लिया गया है। रांची में आज से दाना का असर तेज। बंगाल की खाड़ी से उठे चक्रवाती तूफान दाना का असर Jharkhand पर भी पड़ेगा। Jharkhand के कोल्हान प्रमंडल के पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां में 24 से 26 अक्टूबर के दौरान तेज हवा के साथ साथ कहीं कहीं भारी बारिश होने का ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया है। बता दें, रांची, बोकारो, रामगढ़, गुमला, लोहरदगा, सिमडेगा में कहीं कहीं भारी बारिश होने का येलो अलर्ट भी जारी किया गया। वज्रपात का भी अलर्ट है, जबकि पलामू और आसपास के चार जिलों में इस तूफान का असर कम पड़ेगा। धन्यवाद।